Good morning student, मैं कीरती परोहा, 12th general English की class में आपका पुना, स्वागत करती हूँ, बच्चों, जैसा कि previous वीडियो में हमने पढ़ा था, how to solve unseen passage, unseen passage जो हैं वो आपके जो syllabus part है, उसमें part A में हैं और ये 12 marks के रहेंगे, और उसके अंतरकत unseen passage को आपको कैसे solve करना है, ये मैंने previous वीडियो में आपको बहुत अच्चे से समझाया था, आज मैं आपको दो unseen passage दूंगी, और उनके answer भी दूंगी, लेकिन उसके पहले आपको इसकी practice करना है घर पर, चल ये है हमारा passage number one और इसको में read करूंगी, इसके questions आपको हल करना है और इसके answer मैंने आपको इसके बाद next slide में दिये हुए हैं, देखते हैं, education is a subsystem of the wider social system, although it functions autonomously, it has linkage with the economical, political, religious and other subsystem, with exert a powerful influence on the goals of the educational subsystem, इसमें सिक्षा के बारे में बताया हैं कि सिक्षा जो है, समाज के लिए बहुत उपयोगी है, और ये बहुत सारे subsystem से जुड़ी हुई है, जो कि हमारे सैक्षिक उदेश्यों की पूर्ती में सहायक है, education can rarely free itself from social and cultural norms and has to relate itself to the needs of society, जो सिक्षा है, वो अपने आपको किसी भी प्रकार से समाजिक और सांस्कुतिक इस तर से अपने आपको मुक्त नहीं कर सकती, क्योंकि ये समाज की आवश्यक्ताओं की पूर्ती करती है, Due to globalization and modernization, our society is passing through momentous changes in its value system, वैश्वी करण और आदुनिकी करण के कारण हमारी जो समाज सभिता है, हमारा जो समाज है, वो बहुत जादा परिवर्तनों से होके गुजर रहा, जिसमें से इसकी जो system की जो कीमत है, उस पर भी असर पड़ा है, Value of yester years have taken a backseat and materialism, corruption, dishonesty and other negative value have come to the fore. At this junction, all formal and informal agencies of education, like family, school and community, should realize the explosiveness of the situation. अब यहां पर क्या बोला जा रहा है, कि आज पुराने समय की जो कीमते थी, जो मूल्य थे मानवी मूल्य वो सब backseated हो गए, मतलब पिछले उसमें चले गए, हाशीय में चले उसकी जगह बहुत इक्ताबाद में, ब्रेश्टाचार ने, बेईमानी ने और बहुत सारी नकारात्मक कीमतों ने, नकारात्मक मूल्य वो जगह ले ली हैं. क्यों लेली? क्योंकि जो तिक्षा की संस्थाइं है, जो कि ओपचारिक और अपचारिक संस्था जो है, जैसे कि हमारा परिवार, स्कूल, हमारे यहां का समुदाय, कम्यूनिटी जो भी है, उसमें खुद यह रिलाइज किया है कि आजकल इस सिस्टम में बहुत ही ज्यादा परिवर्तन आ रहा है। It is rightly said, values cannot be taught, they are caught. यह सही बात है कि मूल्यों को पढ़ाया नहीं जा सकता, उनको caught याने खीचा जा सकता है, इखटा किया जा सकता है, दिया जा सकता है, लोग इसको खीच सकते स्वयम में आत्मसाथ कल सकते हैं। All the agencies should become role model if we want our youth to be the right part. Absence of a congenial and loving atmosphere and quarrel among parents are the major hurdles in this direction. अब यहां पर क्या कहा जा रहा है कि जो भी संस्थाए हैं, उनको एक role model, एक आदर्श प्रस्तुत करना होगा, आज के युवा वर्ग में तभी हम सही रास्ते पर जा सकते हैं। हमारी संग्यानात्मक सोच और त्यार भरे माहोल ने क्या कर दिया के बिना हमारे जो parents के बीट में जो जगड़े होते हैं, उन सब ने इस direction को और बढ़ावा दिया है। In a nutshell, the family has ceased to be an institution for providing cultural, aesthetic and squeezed moral education। शुरू सही अगर कहा जाए तो जो परिवार है, वही जिम्मेदार होता है किसी भी बच्चे के अंदर cultural, साहितिक, aesthetic, धार्मिक, squeezed moral education। और नैतिक्ता की सिक्षा समाज और परिवार से ही मिलती है। On the other hand, formal education is between memory and mechanization. The teacher has become a businessman doing private tuition instead of institutional teaching. Race for degrees and jobs has deteriorated the situation further. अब क्या कहा जाता है कि जो अपचारिक शिक्षा जो है, उसमें क्या हो गया? सिर्म अपचारिक शिक्षा का उद्देश हो गया, याद रखना और एक यंत्रवत रूप से स्थापित रहना। जो सिख्षक हैं वो भी क्या हो गया है? एक प्रकार से बिजनिसमेन हो गया है, जो कि प्राइविट ट्यूशन चलाते हैं और अपने इंस्टिट्यूशन में अच्छे से नहीं पढ़ाते हैं. आज डिग्रियों के पीछे लगी हुई दौड और जोब यहना रोजगाय प्राप्ति की दौड में इस कीमत को इस सेक्षिक मूल्यों को और भी ज्यादा विनस्टि करण की ओर बढ़ा दिया है. The National Policy of Education 1986 has shown concern on this regard when it says the growing concern over the erosion of essential values and any creationism in society has brought to focus the need for readjustment in the curriculum in order to make education a forceful tool for the cultivation of social and modernity. National Policy of Education दिराष्ट्री सिक्षानीती के हिसाब से 1986 में उन्होंने कहा गया कि आज के हिसाब से हमको वास्तविक जो आवश्यक मूल हैं जीवन के उनको हमेशा बढ़ावा देना चाहिए और सोसाइटी को भी बढ़ावा देना चाहिए और इसके लिए पार्ठिक्रम में इस हेत पार्ठिक और नैतिक मूलियों की पुनर स्थापना के लिए नेक्स देखें बच्चों क्यों कि यह हाई से किंडी लेवल 12th क्लास का है इसलिए पैसे थोड़ा बढ़ा है और इसके रिलेटेड कॉस्चिन भी थोड़ा सा ट्रिकी रहेंगे अब क्या बोल रहे है कि पूरा का पूरा जो सिक्षा तंत्र है उसको पूरी तरह से ओवर्वाल यहने पुना सुधार आवश्यक है हमारे जैसे नागुकों के होते हैं हम नहीं जाएंगे कि सिक्षा क्या हो डेटोरियरेट हो यह मिनस्टी करण की और अग्रिसर हो सिक्षा के सिक्षर के सभी जितने भी सोपान है उन सब को हमको पूरा करना पड़ेगा उसको जोर देना पड़ेगा तभी हम नैतिक सिक्षा और चरित निर्माण वाली सिक्षा को बिना उसके नहीं पढ़ा सकते नहीं तो यह बहुत घा तक सिद्ध होगी अब देखिए यह जो पैसे हमने पढ़ा इसको आपको टू से थ्री टाइम बहुत अच्छे में दिये हुए हैं लेकिन पहले आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे पहला कोश्चन है चैनोनियम फॉर सेल्फ गवर्निंग सेल्फ गवर्निंग का पर्यायवाची इसमें क्या है अब आपको यह समझना पड़ेगा इसके बात बी कोश्चन है और सोसाइटी इस पासिंग इसमें से दो में से कोई चारो में से कोई एक सही है जो हम पड़ चुके हैं ती देखो वैल्यूस कें नौट बी टॉट बे आर रीट स्नेश्ट पर्चेस्ट कॉट आपको इसमें जो आंसर पैसे से मिला के सही लग रहा उसमें आप टिक करेंगे देखिए इंटेलेक्ट विदाउट विजडम कैन बी पैजवर्दी, एप्रेशियेटेग, एड्मायद, सुसाइडल आपको जो सही आंसर है इसे यहाँ पर लिखा है विदाउट विजडम कैन बी सुसाइडल इस आपसे आप आंसर में टिक करेंगे गिवद्ध विद्फर फ्लीजट प्लीजट का वर्द यह शब्द बताना है मिलता जुलता इसमें दिया हुआ है एफ देखिए गिवद्ध वर्ट पॉर्ड़ फ्र्रेवेट्ट संबड़ि फ्रॉम दूइंग यहाँ पर भी इनके आंसर से इसमें साब्कों सही आंसर पर करना है next question देखें बच्चों यहां पर हमने इसके answer टिक करें हुए है अब चलते हैं हम गेव अपोजिट आफ फोर्स फुली उसका answer लिखें गया give the word for appreciation of beauty in nature from the passage कभी answer इसमें है अब questions यहां दिये गए हैं जो questions आपको दो दिये रहेंगे इसमें है what has happened to formal education two marks कर रहेगा again question number J जो है what are the major obstacles in establishing human value इन दोनों questions के answer जो की two-two marks के हैं यह आपको आपके passage में बिलेंगे बच्चों हमेशा short answer लिखना नहीं एक line में answer करके मत चोड़ना क्योंकि आपको यह बहुत अच्छे से नहीं पता होगा पूरा answer कि सब्दों में complete होगा इसलिए पूरा उस चीज के बारे में कम से कम दो लाइन आप उस पैसे से answer बनाते हुए आपको लिखना अब देखो यहां पर पीछे वाली स्लाइट में इसके answer दिये हुए हैं यहां ध्यान दीजिए यहां पर पूरे answer दिये हुए हैं अब हम इसके बात चलते हैं पैसे पर पहें अगें फर से वह हैं रीड़ फॉरूंग पैसे प्यार पोली अजर गांसर देखो जबन प्र पैसे पर अचेंगे Life is a struggle. We live in deeds and not in years. If we rest, we rest. If we work, we shine like jewels. Adventures are the essence of life but action also entails contemplation. Proper action needs the initiative. Napoleon took the wrong initiative and brought the downfall of France. Proper action is always taken by the wise persons. The wise persons always foreshadow the hardships of for executing a policy. They become passive when they forecast that their efforts are at stake. All great leaders and diplomats take the step keeping in view their proper reputation. What is this? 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 We live in our work. We live in the years. People think how many people live in our lives. If we rest, if we rest, we rest, we rest. If we work, if we work, we shine like jewels. एढ़िवन से भाश्चिन की तरह चप्षण की तरह चमकते हैं. Adventure. जीवन में adventures आना हमारे जीवन का एसनस है जीवन का गश्ष्बू है हमारे अंगर की. सही तरेके से लिया हुआ निर्णे हर एक चीज को शुरुवात का दौर करता है नैपोलियन ने गलत शुरुवात की जिसके करण वो डाउन फाला फ्रांस के लिए जिम्मेदार था अब जगती हमेशा सही प्रिया करता है सही एक्षन लेता है वो दिमान गेटी हमेशा हाटशिक्यान कड़ी महनद के बाद ही कोई नीती को तयार करता है और हमेशा उसी चीज को आगे अफ़र्ट्स करते हैं ताकि वो आगे इस काम को बढ़ा सके जितने भी महान लोग हुए ह उन सभी ने अपने प्रॉपर एक्शन लिये हैं और प्रॉपर रेप्यूटेशन बनाई रखी हैं अपने कार्यों की लिए वी शुड़ी स्ट्राइक वें दा आइवन इस पॉट अभी एक प्रोवर्ब है हमको तभी चोट करना चाहिए जब लोहा गर्म हूं कुछ लोग क्या करते हैं हडवडाहट में जल्दी से कोई ना कोई एक्शन करते रहते हैं जिसके कारण वो कैसे मूर्ख समझे जाते हैं एंजल्स आर वाइस पीपल और वेरी पर्टिकुलर अबाउट डियर एक्शन लोग जो होते हैं अच्छे वो क्या करते हैं बहुत बुद्धिमान वेक्टी पर्टिकुलर एक्शन एक पर्टिकुलर समय पर लेता है यह सभी जितने महांदाशलिक हैं उन्होंने पूरी दुनिया को समझने के लिए यही काम किया है अफ्टर इंडेस्टेंडिंग दे मूब वेरी ग्रेजुएली एंड नोट लाइक फूल्स फूपलंग इंटु दा सिचुएशन विदाउट उन्होंने बहुत ग्रेजुएली बहुत धीरे धीरे क्रम्शा आगे अपने स्टेप बनाए उन मूर्खों की तरह नहीं जो Ilvar Khaan ,Unda Bhutto's influence, plundi into war with India, infling destruction to humanity. Our ex-prime minister Lallibahadu Shastri gauze the situation, he responded to the challenge of Pakistan and won the bottle. फूल्स ऑल्वेस मैडल विद्धा सिच्वेशन विदाउट ब्रिंगिंग अवाउट एनी चेंज बट वाइस पर्सन पैनिट्रेट इंटू दा मैटर एंड एप्रोपियेट एक्शन अब यहां क्या बता रहा है कि जो मूर को व्यक्ति होते हैं वह बिना सोचे समझे ही सिच समझे हैं अब परिवरतन चाहते हैं पीद्हिमान ओते हैं वह बिना सोचे समझे अक्छन लेते हैं और परिवरतन चाहते हैं लेकिन जो बुद्धिमान होते हैं वो सबसे पहले उस matter, जो situation है, उसके बीच में पहले जांकते हैं, समझते हैं, उसके बाद उचितने ने लेते हैं तो यह बहुत अच्छा message है, जो कि आपको नेतिक रूप से भी सिक्षित कर रहा है चलिए देखते हैं इसके question पहला, according to the writer, life is easy, life is peaceful, life is a struggle, life is precious क्या है यहां पर, तो मुझे लगता हैं कि हमने पहले पहरा में पढ़ा था, life is a struggle second देखो, strike the iron when it is hot, is a लोहे पर चोट जब करो जब कि लोहा गर्म हूँ, यह क्या है, slogan है, poem है, proverb है, या statement है तो यह proverb है, सी देखो, some people are treated as fools because कुछ लोग मूर्खों की तरह माने जाते हैं या उनको treat किया जाता है, क्यों, they act like philosophers, they act like wise persons, they act हैफाजबी, all of our, मुझे लगता है आपने इसमें पढ़ा है passage में, they act हैफाजबी, भी देखो, the passage implies that, यह जो passage है, यह किस तर होता है, one should act quickly, understanding should proceed action, fools penetrated into the matter, then I'll leave, इसमें से जो आपको सही लगता है, आप उसको answer करेंगे, इस देखो, noun form of contemplate is, contemplate का noun form आपको इसमें बताना है, जो है content, contemplated, contemplation, contamination, next question देखते हैं, opposite of rise is, rise याने उदे होना, तो उसका opposite word याने विरुद्धार्टिश अब देख्या होगा, set, progress, promotion, downfall, जी देखो, word form of penetration is, penetrate, penetrating, penetrative, penetrable, इन चारों में से कौन सह है, वो आपको answer करना है, h देखो, the aim of philosopher is, ताशनिकों का उद्देश क्या रहता है, to be like angels, to act like bhutto, to act like ayub khan, to understand the world, फिर इसके बाद दो-दो-माक्स के जो question है, वो जरूर देखिए, when should we strike the iron, who responded to the challenge of Pakistan, यह दोनों के answer बहुत सरल हैं, इसी passage में चुपए हुए हैं, और यहां पर हमने इस slide में second passage के answer दिये हुए हैं, बहले आप सबसे पहले passage को पढ़ो, पैसिस के question को हल करने की कोशिश करो, जब आप पैसिस के question को बहुत अच्छे करिए, thank you with you